आज हम भक्ति आंदोलन के बारे में अध्ययन करेंगे। भारत में जो भक्ति आंदोलन की शुरुआत है, वो हम सिंधु सभ्यता से जो अवशेष प्राप्त हुए हैं, उनसे पता चलता है। क्योंकि सिंधु सभ्यता के अंदर हमें मूर्ति के अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिनसे ये पता चलता है कि वो लोग मूर्ति पूजक थे। उसके बाद वैदिक युग के अंदर आर्य थे, वो विविध प्राकृतिक शक्तियों की पूजा करते थे। वेदों में सूर्य, इंद्र, उषा और अन्य देवी देवताओं की प्रार्थना मिलती हैं और उनमें श्रद्धा का भाव झलकता है। उससे हमें ये पता चलता है कि उस समय भी भक्ति परंपरा थी। गीता में हमें भक्ति का स्पष्ट प्रमाण मिलता है, जिसमें यह बताया गया है कि मोक्ष प्राप्ति के तीन मार्ग हैं, ज्ञान, कर्म और भक्ति, जिसमें से भक्ति को सर्वश्रेष्ठ माना गया है। इसके बाद में धीरे धीरे राम और कृष्ण को उपास्य देव बताकर भक्ति की धारा प्रभावित हुई, जो आगे चलकर वैष्णव धर्म में परिणत हो गई और फिर ये भागवत धर्म के विकास तक जो ये परंपरा थी वो चलती रही। इस तरह से भक्ति की जो परंपरा है, वो कोई नई परंपरा नहीं है, ये बहुत ही पुरानी परंपरा है। जबकि कुछ इतिहासकार ये कहते हैं कि भक्ति की जो परंपरा है, वो मध्यकालीन जो इतिहास का समय है भारत का, यानी जो इस्लाम का काल आया, मुस्लिम शासकों ने जब भारत पर आक्रमण किया या जब इस्लाम का प्रचार प्रसार बढ़ा तो उस समय से ये शुरुआत हुई, लेकिन ऐसा नहीं है। पहले ये परंपरा उत्तर भारत में थी और उत्तर भारत से ये परंपरा दक्षिण भारत में चली गई। वहाँ पर दो प्रकार के भक्ति संत हुए, अलवार और नयनार। अलवार वो संत थे जो कृष्ण भक्ति को महत्व देते थे, कृष्ण की भक्ति करते थे, और नयनार वो थे जो शिव की भक्ति करते थे। अब जो भक्ति आंदोलन के कारण बताए गए हैं, मध्यकाल के अंदर भक्ति आंदोलन एक नए रूप से शुरू हुआ और उसी का हम अध्ययन करेंगे कि जो कारण है उनमें दिल्ली के मुस्लिम शासकों का जो निरंकुश और संकीर्ण शासक था, जिसके अंदर हिंदुओं की जो जितने भी सुविधाएँ थी, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे धार्मिक हो, चाहे सामाजिक हो, उन सबसे उनको वंचित कर दिया गया। अधिकांश जितने भी मुस्लिम शासक थे, उन्होंने उन्हें अपनी प्रजा माना ही नहीं। परिणाम स्वरूप वो अपने ही देश में विदेशी बन गए। उनसे जजिया कर वसूल किया जाता था। जजिया एक विभेदकारी कर था, यानी वो सिर्फ़ हिंदुओं से वसूल किया जाता था, मुसलमानों से नहीं। तो इस तरह से उनकी जान, माल, इज़्ज़त कुछ भी उस समय <coughs> सुरक्षित नहीं थी और उनका धर्म भी परिवर्तन किया जाता था। ऐसी स्थिति में जो पीड़ित जनता थी, उसके पास ईश्वर के आश्रय के अलावा और कोई साधन नहीं था। तो उन्होंने ईश्वर का आश्रय लिया और अपने दुख दर्द को भुलाने के लिए वो भक्ति में डूब गए। इस मनोवृत्ति से भक्ति आंदोलन को बल मिला, वह शीघ्र ही समूचे उत्तरी भारत में व्यापक रूप से व्यापक हो गया। मुसलमानों के भारत में बस जाने के बाद हिंदू मुसलमानों में धीरे धीरे सामाजिक संपर्क का विकास हुआ। सांस्कृतिक क्षेत्र में भी विचारों का आदान प्रदान होने लगा।
इस वातावरण में दोनों तरफ़ से सुधारकों ने समानता और एकीकरण की आवश्यकता का अनुभव किया। भक्ति आंदोलन इसी का परिणाम था। जब इधर भक्ति आंदोलन चल रहा था तो दूसरी तरफ़ सूफी आंदोलन था। सूफी आंदोलन में भी उदारता, सहिष्णुता एवं प्रेम के साथ एक ईश्वरवादी इस्लाम का प्रचार किया। उससे भी बहुत से हिंदू विचारक प्रभावित हुए। उनकी कई बातें अच्छी लगी। उन्होंने हिंदू धर्म में जितने भी बुराइयाँ थी, आडंबर थे, उनको दूर करने का जितने भी हिंदू सुधारक थे, भक्ति आंदोलन के प्रणेता थे, उन्होंने दूर करने का प्रयास किया और एकेश्वरवाद का प्रचार किया। सगुण और निर्गुण भक्ति दोनों ही प्रकार के जो विचार थे वो इस समय हुए। अंतिम कारण इस्लाम के बढ़ते हुए प्रसार को रोकने के लिए, यानी इस्लाम का जो प्रसार बढ़ रहा था, इस्लामी जो मुस्लिम जो शासक थे, उन्होंने इस्लाम धर्म के प्रचार के लिए हिंदुओं को बलात् हिंदू इस्लाम में परिवर्तित करने का प्रयास किया। इसलिए भी भारत में हिंदू धर्म को जनवादी बनाना आवश्यक हो गया, यानी हिंदू धर्म में जो बुराइयाँ थी उनको दूर करके एक सरल रूप में और ईश्वर की प्राप्ति का एक सरल मार्ग जनता के सामने जो भी उस समय के संत हुए उन्होंने रखा भक्ति का, कि भक्ति कोई भी आदमी कहीं से भी कर सकता है। और हिंदू धर्म में जो बुराइयाँ थी उनमें सुधार करना आवश्यक था। निम्न जातियों के लिए मोक्ष के द्वार खोलना जरूरी था, क्योंकि वे इस्लाम की तरफ सबसे अधिक आकर्षित हो रहे थे। क्योंकि इससे पहले कई जो भी धार्मिक व्यक्ति थे या धर्मशास्त्र थे उनमें ये लिखा हुआ था कि जो भी निम्न जाति के लोग हैं वो ईश्वर की प्राप्ति नहीं कर सकते, उनको मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो सकती। तो उनके लिए भी इन धर्म सुधारकों ने, इन भक्ति आंदोलन के संतों ने मोक्ष का द्वार खोल दिया, जिससे कि वो इस्लाम धर्म की ओर आकर्षित न हो। इसके अलावा मूर्ति पूजा तथा बहुदेववाद के स्थान पर निराकार और एकेश्वरवाद की पूजा और उपासना का प्रचलन किया। यानी मूर्ति पूजा और जो बहुत से देव देवता मानते थे उनकी जगह इन संतों ने दोनों ही तरह की पूजा भक्ति इस समय शुरू रही, सगुण और निर्गुण। सगुण भक्ति वो भक्ति होती है जिसके अंदर किसी एक देव को मानकर उसकी पूजा की जाती है। निर्गुण में ये माना जाता है कि ईश्वर का कोई आकार नहीं होता, उसके कोई गुण नहीं होते, वो निराकार होता है। इसके अलावा एकेश्वरवाद की भी इस समय प्रचार हुआ, यानी ईश्वर एक ही है और जो सर्वश्रेष्ठ या जो ईश्वरों में ईश्वर है सबसे ऊपर वो एक ईश्वर है और सभी जितने भी देवी देवताएं हैं इन सब का जो स्रोत है वो एक ही ईश्वर है। इस तरह से एकेश्वरवाद की पूजा पर भी इस समय बल दिया गया। इस प्रकार हिंदुत्व में एक सुधारवादी लहर उठी जिसने भक्ति आंदोलन का रूप ले लिया। इस प्रकार ये आंदोलन तत्कालीन परिस्थितियों की उपज था। हिंदू मुस्लिम के मध्य सामाजिक धार्मिक भाईचारे का प्रतिपादन करने की इच्छा का प्रतीक था। अब भक्ति का स्वरूप क्या था, यानी किस तरह से भक्ति की गई? तो भक्ति आंदोलन के जिस भक्ति पर जोर दिया था उसका स्वरूप सरल और पवित्र था, यानी जो विधियां थी वो सरल थी, पवित्र थी। उसका कोई धर्म ग्रंथ, पुरोहित तथा कर्मकांड नहीं था।
भक्ति मार्ग के जितने संत थे वो बहुदेववाद के विरोधी थे, यानी वो एकेश्वरवाद में विश्वास रखते थे। राम, कृष्ण, शिव, करीम, रहीम, अल्लाह, यानी उन्होंने ये कहा कि ये जितने भी नाम हैं वो सभी एक ईश्वर के विभिन्न नाम हैं और किसी भी नाम से पूजा की जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ईश्वर एक है। अधिकांश संतों ने मूर्ति पूजा का भी विरोध किया, परंतु सभी ने एक स्वर से जाति पाति का विरोध किया। सबसे जो मुख्य कारण था उसमें जाति पाति ज़्यादा फैली हुई थी हिंदू धर्म के अंदर, तो जो जाति पाति का विरोध था, एक दूसरे से भेदभाव किया करते थे, उसका इन सबने विरोध किया। और उन्होंने कहा कि भक्ति के माध्यम से कोई भी व्यक्ति मोक्ष प्राप्त कर सकता है, उसमें कोई जाति पाति बाधा नहीं बनती। उनको, उनका ये कहना था कि भक्ति को पूर्ण निष्ठा, त्याग और श्रद्धा के साथ ईश्वर की भक्ति करनी चाहिए, उसके साथ एकाकार होने का प्रयास करना चाहिए। उनकी मान्यता थी कि ईश्वर किसी स्थान विशेष में नहीं रहता, बल्कि वह प्रत्येक व्यक्ति के अंतःकरण में निवास करता है। यानी उनका ये कहना था कि व्यक्ति कहीं भी रहे, कैसे भी रहे, प्रत्येक व्यक्ति की आत्मा के अंदर ईश्वर है, यानी आत्मा ही परमात्मा है, और केवल भक्ति के माध्यम से ही उससे संपर्क किया जा सकता है। और ईश्वर से जो संपर्क का माध्यम है वो भक्ति है। इसके लिए भक्त को शरीर और मस्तिष्क से सभी विकारों से मुक्त करना जरूरी है और मार्गदर्शन के लिए एक सच्चे गुरु का होना भी आवश्यक है। यानी उस समय जो गुरु परंपरा थी उस पर भी महत्व दिया गया। भक्ति मार्ग के संतों ने लोकसभा के माध्यम, लोक जो भाषा थी उसके माध्यम से, यानी जो लोक भाषा थी, स्थानीय भाषा थी, उसके माध्यम से कि कोई भी व्यक्ति अपनी ही भाषा के अंदर भजन, कीर्तन, गीत, दोहे गाकर और ईश्वर को प्राप्त कर सकता है। तो ये भक्ति का स्वरूप था। तो ये भक्ति आंदोलन के कारण और स्वरूप थे कि किस तरह से भक्ति करनी चाहिए और इस भक्ति आंदोलन का उद्भव कैसे हुआ नए रूप के अंदर। वैसे भक्ति आंदोलन जैसे अपन पहले से पढ़ चुके हैं कि भारत में भक्ति की जो परंपरा है वो बहुत पुरानी है, सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर, और निरंतर इस परंपरा का पालन होता रहा। लेकिन जब मध्यकाल के अंदर बाहर के लोगों ने आक्रमण किया और हिंदू धर्म पर जब संकट आया तो इस भक्ति परंपरा को एक नई तरह से परिभाषित किया गया, नई तरह से एक सरल तरीके से जनता के सामने फिर से संतों द्वारा रखा गया, जिससे कि हिंदू धर्म का विघटन न हो। जो जाति पाति के कारण हिंदू धर्म से लोगों का अलगाव हो रहा था, लोग दूर जा रहे थे, वो वापस पास आए। धन्यवाद।